हेलो फ्रेंज चलिए मैं आपके लिए फिर से एक और नए जान की लड़ो पाल जी के लिए ड्रेस बनाना बताऊंगी जहां पर मैंने तीन कलर लिए हुई है ये रेखिए आप अपनी पसंद का कोई भी कलर ले ले और तीनों कलर मैंने तीन पिलाई वाली उल्ली है जिसमें तीन दागे होते हैं वह वाली मैंने वूल ली है आप इसमें कोई भी कलर की वूल ले सकते हैं कोई भी दागे वाली वूल ले सकते हैं तो यहां पर हम जो आपको ड्रेस बताने जा रहे हैं वह मैं यहां पर नीचे से शुरूबात करूंगी इस ड्रेस की और तीनों क भुब लिए बता रहे हैं वह 6 को भी आराम से आजाएगी तो यहां हम पाँच नमबर लडु बमपाल जी के लिए 90 फंदे लिए फंदे हमने उसी तरह सी डाले ये डेखिए लिए 7 सिंगल दहाले से ही इस तरह से रही कि यहांपे अनन्य पर हमने इस तरह ऐसे डाल तो आप कोई भी अपनी पसंद का कलर ले ले इस तरह से फंदे डालने और हम यह नीचे से शुरुबात करने हैं और यह पांच नंबर के लिए हम 90 फंदे डालेंगे और हम वह आपको ड्रेस बताएंगे तीनों कलर लगा के आप इसमें रंग बिरंगे कलर लगा के इसको बना सब्सक्राइब करें है और लाइक करें शियर और कमेंट करके जरूर बताएं यहां पर हमारी ड्रेस आपको कैसी लगी तो चलिए हम 25 नंबर लडू पूपाल जी के लिए हधोड वाली ड्रेस मनाना सूरूर करते हैं चलिए फ्रेंज हम में यहां पर बनाते हैं पांच को हम इस तरह से बनाएंगे तो देखिए यहां पर सबसे पहले हम पहली सलाई को इस तरह से थोड़ा सा यहां पर जब रूवात के फंदे डालते हैं तो थोड़ा सा टाइट होता है फंदा यह रेखिए तो यहां पर हम पहली सलाई को उल्टा उल्टा बनाके कंप्छीट करते हैं और उल्टीस लाई को भी उल्टाई की बनाएंगे इसके बाद आपको इसमें डिजाइन बताएंगे किस तरह से design ना है एक एक सलाई हम दोनों color से बनाते हुए जाएंगे तीनों color से तो यह बहुत बहुत ही सिंपल सी ड्रेस आपको बता रहे हैं जो बनने के बाद बहुत ही सुन्दर लगेगी आसानी से आप इस ड्रेस को बना सकते हैं ये छल्वर को भी आराम से आ जाएगी पांच नंबर के लिए हम बना रहे हैं तो चलिए मैं ये पूरी स्लाइग को यहां तक बुल लेती हूं इसके बाद उल्ति स्लाइग को भी बुल लेती उन इसी तरह से नि दोनों occurring से हमने बनाना इसी उल्टा उल्टा तो चलिए बनाते हैं इसको तो देखिए प्रेंस मैंने यहां पर एक सलाई बना ली है ग्रे कलर से यह देखिए तौनों तरफ से उल्टा उल्टा हमने यहां पर एक सलाई इसी तरह से बना ली है इसके बाद मैंने यहां पर अपना वाइट कलर लगा दिया ह और white color को लगाते हुए हम यहां से अपना design बनाएंगे तो देखिए मैंने grey color के धागे में अपना note लगा लिया है अब यहां पर हम white color से एक फंदा हम सीधा बनाएंगे यहां से अपना design हम बना रहे हैं तो धागा अपनी तरफ करेंगे हम यहां पर यह दो फंदों को एक साथ बनाएंगे यह रेखिए दो फंदे में से हम चार फंदे हम बना लेंगे यह रेखिए इस तरह से यह रेखिए फिर धागा अपनी तरप करेंगे तो यहां पर यह रेखिए दो फंदों को एक साथ ले रहे हैं और यहां पर दो फंदे हमारे बन चुके हैं फंदे को अभी हमने निकाला नहीं है फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे और यहाँ पर फिर से दुवारा दो फंदे और बना लेंगे तो यहाँ पर चार फंदे एक दो फंदों में से चार फंदे हमारे बन रहे हैं इस तरह से इसी तरह का हम एक-1 सलाई का दिजाइन यहां पर बनाएंगे यह रेकिए बिल्कुल एजी है कि इस तरह से तो दहा का अपनी तरफ यह दिखी है द्हान तो दो फंदे हैं ये हमारे पास दो फंदों को हम एक साथ लेंगे और यहाँ पर दो फंदों में से चार फंदे हम बना लेंगे 2 फंदों में से इस तरह से 4 फंदे हम बना लेंगे पहली सरा ही थोड़ा कठिन होगी उसके बाद हम आराम से पूरा डिजाइन अपना इसमें बना लेंगे ये रिखिए इस तरह से तो फिर से मैं एक बार आपको फिर से समझा रही हूं दाग अपनी तरफ है इसके बाद हम दो फंदों को एक साथ ले लेंगे ये रिखिए दोनों फंदों में से चार फंदे हम इस तरह से बना लेंगे ये रिखिए फिर वापिस दाग अपनी तरफ कर लिया है अभी हम दोनों फंदे लिंका ले नहीं है और फिर दुवारा से हम यह Dekhye तो यहigkeit हम दोफंदे से चार फंदे अपने बना रहे हैं इसी तरह से यह तक हम बना लेते हैं और इसके बाद उल्टि श्लाई को आपको फिर से दिखाते हैं उल्टि श्लाई पे हमने चार फंदों का दो फंदा के इस तरह से बनाएंगे तो देखे फ्रेंस यहाँ पर हम बनाते हुए लाश्ट में आ गए है यह देखे दो फंदों को एक साथ लिया है दो फंदों में से मैंने चार फंदे बना लिये हैं इस तरह से यह रेखे और यहां पे हम यह दो फंदे लाश्ट के इसी तरह से बना लेते हैं यह देखिए तो यहां पे हमने दो फंदों में से चार फंदे बना लिये हैं इस तरह से सीधी सलाई को बना लिया है अब क्या करेंगे हम उल्टी शलाई पे हैं तो उल्टी शलाई को आपको दिखाते हैं किस तरह से बनानी है यह रेखिए यहाँ पे हम उल्टी शलाई को यह रेखिए चार फंदों का दो फंदा बनाते हुए जाएंगे यह रेखिए इस तरह से यहाँ पर 2 फंदे बढ़ चुके हैं तो 2 फंदों को हम इस तरह से बनाएंगे यह देखिए यह देखिए यहाँ पर हमारे फंदे घट रहे हैं जो 2 फंदे हमारे बढ़ चुके हैं फन्द बने है देख़ो चार फन d बने हुए ते दोaway और फन्दो का एक बनाते हुए जा रहे हैं यह चेस टरह से दो फन्द न फन्द बन चुका है यह py intuitи चार्भ आ नाया जाते हैं यहां पर बापिस 2लय हमारे घरस जाते हैं को इस तरह से उल्टी तरफ से हमने इसी तरह से यह design को बनाना है तो चलिए उल्टी चलाई को यहां तक पूरा complete कर लेते हैं पहुत ही जी है यह देखिए यह देखिए इस तरह से यह डिजाइन हमारा बनता हुआ आएगा तो यहां तक मैं बना लेती हूँ इसके बाद आप को दिखा देती हूँ तो देखिए प्रेंस यहां पर मैंने अपनी सीधी किसलाई में इस तरह से डिजाइन बना लिया है और उल्टी किना लिया है दो फंदो को एक करते हुए यह देखिए अब फिर से हम यह तो यहां पर एक सलाई हो चुकी है डिजाइन की यह देखिए सीधी सलाई को बना रहा है और वापिस उल्टी सलाई को बना लिया है तो एक सलाई यहां पर हो चुकी है यानि की दौनों तरप की दो सलाईयां यहां पर हो चुकी और मेल ने यहाँ पर अपना पिंक लाल लगा करूछा लिए है कि भी नहीं है और हम हम अपनols कने यहीजाइन बनाएंगे इसी तरह से इसको हम बनाती आगिंगे है W Them यहाँ पर फंदे को बना लिया है द्ला अपनी तर्प करेंगे और दो फंदों का फिर से इसी तरह से बनाएंगे, इसी तरह से हम इसमें अपना डिजाइन बना लेते हैं, ये रिखिए, वापिस दागा अपनी तरफ दो फंदों का, हर सलाई पे हम डिजाइन अपना बनाएंगे, उल्टी तरफ से हम चार फंदों का दो फंदा बनाएंगे इस तरह से हम बनाते हुए जाएंगे यहाँ पे चार फंदे बनने हैं दो फंदे से यह देखे इस तरह से एक दो फंदे आ चुके हैं वापिस दागा अपनी तरफ करेंगे फिर यहाँ पे तीन फंदे आ चुके हैं यह देखें तो यहाँ पे हम इसी तरह से इसको बनाते हु यह देखिए बहुत इजी तरीके से बनने वाला है यह तो चलिए बना लेती हूँ तो देखिए फ्रेंद्स, मैंने यहाँ पर इतना इसको बना लिया है 90 पंदे हमारे एक साथ इसी तरह से डिजाइन में हमें इसमें बना लिया है तो देखें मैं डिजाइन के आपको सलाईयां बता देती हूँ शुरू से ही आपको बता रही हूँ एक सलाई हमने इसी तरह से सिंपल सिंपल बनाई थी तो यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस दस सलाईयां यानि की दोनों तरब की ये 20 सलाईयां डिजाइन की हो चुकी है इस तरह से ये रेखिए तो यहाँ पर 10 सलाईयां ही हम डिजाइन की बनाएंगे इस तरह से यह हमारा यहां पे यह देखिये अच्छा सा design बन के आया है इस design को आप किसी में भी डाल सकती है यह देखिये और अपने हिसाब से इसमें color लगा सकती है तो देखिये अब हम क्या करेंगे यहां पे दोनौ गलर के गुरे कलर और मैंने पिंक कलर को हेटा दिया है और यहां पे वाइट ही हिए उमा Pers지 करें तो वाइटमें हम क्या करेंगे यहां से यह देखिए पहले फंदे को हम बना ले यह इस तरह से अव यह कि यहां पे दो का एक बनाते हुए जाएंगे अब हम वाइट से ही उपर फंदे घटाएंगे इसके ये देखिए इस तरह से तो बहुत ही इजी है इस तरह का डिजाइन मैंने और भी काफी डिरैसों में डाला हुआ है आप उसमें भी जाके देख सकते हैं डिजाइन एकदम सिंपल है और बनने के बाद काफी सुन्दर लगता है तो यहाँ पर यह देखिए दो का एक हम फंदे अपना घटाना शुरू करें है पांच नम्मल लडू को पाल जी के लिए यहाँ पर दस सलाईया मैंने कम्प्लीट कर लिए यानि की दौनों तरप की 20 सलाईया और यह हम 11 सलाई पर चल रहे हैं यह देखिए तो यहाँ तक फंदे घटाती हूं यह देखिए कापी शुन्दर हमारा डिजाइनी इस तरह से बन गया है तो यहाँ तक फंदे कम कर लेती हूं इसके आगे आपको फिर दिखाते हैं तो देखिए फ्रेंस मैंने यहाँ पर दो का एक बना लिया है यहाँ पर आदे फंदे हम कम कर चुके हैं यह देखिए इस तरह से अब हम क्या करेंगे उल्टी शलाई को हम उल्टा बनाएंगे तो यहाँ पर हम फंदे दूसरी शलाई पर भी कम करेंगे उल्टी शलाई को पूरा उल्टा बनाएंगे जब यहां पे हम फंदे कम कर लेंगे इसके बाद हमने यहां पे हुड बनाना है कैब बनानी है तो बहुत एजी तरीके से और सिंपल तरीके से ड्रेस को बताया है अगर आपको वीडियो पसंद आये तो प्लीज इसे जरूर लाइक करें शियर करें और कमेंट करके जरूर बताएं ग्रेस हमारी आपको कैसी लगी तो चलिए हम उल्टी सलाई को बनाते हैं तो देखी फ्रेंज मैंने यहां पे एक सलाई पे फंदे घटा दिये हैं यह हमारी दूसरी सलाई है, दूसरी सलाई में भी हम फिर से फंदे घटाएंगे, यह देखिए इस तरह से ही, और पूरा हम वाइट ही लगाएंगे, यहाँ पे अब हमने डिजाइन को बंद कर दिया है, फंदे घटाने के बाद, तो पांच नमबर लेड़ो पॉपाल जी के लिए ड्रेस को बता रहे हैं, छे को भी यह आराम से आ जाएगी, यह देखिए, हुडवाली ड्रेस, तो चलिए मैं फंदे यहाँ पे फिर से बंद कर लेती हूँ, तो देखिए हमने फंदे घटा दिये हैं, अब यहाँ पे हमारे 23 फंदे है, सब भी फंदों को कम कर दिया है, यहाँ पे 23 फंदे हैं, और उल्टी शलाई को पूरा उल्टा बनाएंगे, यहाँ पे हमने 23 फंदे रखने हैं, हुड के लिए, तो यहाँ पे उपर हम कैप बनाएंगे, इसकी बाकी के फंदे सब भी बंद कर दिये हैं, यहाँ पे, दो स्राईयों पे, दो का एक बनाते हुए, हर फंदे पे फंदा घटाया है, और उल्टी शलाई को पूरा उल्टा बनाया है, यह देखिए, इस तरह ऐसे, अब हम क्या करेंगे, यहाँ से हम अपना हुड के लिए, फंदे उल्टे बनाएंगे, यह देखिए, सीधे भी आप बना सकते हैं, यहाँ पे हम उल्टा फंदा बना लेंगे, तो यहाँ पे मैं उल्टी उल्टी, यह आट शलाईया 23 फंदों की बना लेती हूँ यहाँ पर टोटल हुड के लिए 23 फंदे हमने रखे है अच्छे से लड़ो गोपाल जी के लिए कैप बन जाए और हमने यह 5 के लिए बनाई है 6 को भी आराम से यह पहना सकते हैं आप तो चलिए हम यहाँ पर यह 8 शलाईया कम्प्लीट करते हैं आठमी शलाई पर आपको फिर दिखाएंगे यह रेखिए उल्टी उल्टी 8 शलाईया बनाके कम्प्लीट कर लेती हूँ तो चलिए बना लेती हूँ 8 शलाईया इसके बाद फंदों को आपको बताती हूँ किस तरह से हुड को हमने बनाना है शलाईयों से ही आप यह सारे फंदे बन कर सकते हैं तो चलिए बनाते हैं पहले 8 शलाईया इसके बाद आपको दिखा देते हैं फिर तो देखी फ्रेंस यहां पे हम 8 शलाईया टोटल कर चुके हैं यह देखी 6 सलाईया मैंने उल्टी उल्टी बना ली है और दो सलाईओं पर मैंने यहाँ पर फंदे घटाए मिया है तो देखी टोटल यहाँ पर दो, चार, यह रेखिए दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ आठ सलाईओं तोटल हो चुकी है अब हम क्या करेंगे यहाँ पर हम उल्टी तरफ हैं तो उल्टी तरफ से चाहें तो आप सबी फंदों को एक साथ घटा के सुई से भी सिलाई कर सकते हैं और हम यहाँ पर आदे आदे फंदे दोनों तरफ कर लेंगे यह रेखिए इस तरह से दो, तीन, चार, और यह पांट, छे, साथ, आठ, नो, दस, और यह ग्यारा 11 फंदे इदर रहेंगे, यह रेखिए 12, अब हम दोनों फंदों को इस तरह से दोनों सलाईयों को पलट लेते हैं और यह हम उल्टी तरफ से पलटे हुए हैं यह रेखिए यह हमारा उल्टा डिजाइन है और यह अंदर सीधी तरफ है तो हमने यहाँ पे आदे आदे फंदे दोनों तरफ कर लिये हैं और जो हमारे पास बार्मा फंदा है हम उसको इस सलाई में ले लेंगे यह रेखिए इस तरह से अब यहाँ पे 11-11 फंदे दोनों तरफ हैं तो अब हम क्या करेंगे दोनों सलाईयों दोनों में से एक एक फंदा लेते हुए इसको बंद करेंगे इसके उपर से लाश्ट वाला फंदा गिराएंगे इस तरह से यहाँ पर दोनों सलाईयों से एक एक फंदा ले लिया है और लाश्ट वाला फंदा सलाई के उपर से गिरा तो देखे मैं यहां पर दौनों श्राइट सोई एक फंदा ले रही हूं और उनको पिछे से गिरा दे रही हूं तो यहां पर सबी फंदे इस तरह से बंद हो रहे हैं यह रेखे तो चलिए फंदे बंद कर लेते हैं तो सब भी फंदे बंद कर चुके हैं और यहीं से अपना धागा कट करेंगे यह रेखिए और इस धागे से हम इस तरह से फंदों को निकालेंगे अब यह रेखिए हाँ यहाँ पर हुड बनके complete है इस धागे को हम पीछे की तरफ यह रेखिए इस तरह से निकालेंगे और धागे को cut कर देंगे यह रेखिए इस तरह से तो यहाँ पर जो भी धागा हमारा एश्टरा है हम उसको cut कर देते हैं यह रेखिए तो अच्छे से य हमारी घेर वाली ट्रेस बन गई है यहां पर इस तरह से हम जब लड़ुगोपाल जी को पहनाएंगे यह तरह से इसका लुका जाएगा यह तरह से पहनाने के बाद इस तरह से लुका जाएगा और यहां पर हम कोई भी डोरी अपना डाल सकते हैं जो भी कलर आपको पसंद है आप उस कलर की डोरी यहाँ पर लगा ले और यह देखिए अच्छे से यह ड्रैस हमारी सुन्दर्शी बनके कंप्लेट है यह देखिए तो वीडियो पसंद आए तो प्लीस इसे जरूर लाइक करें शियर करें और कमेंट करके जरूर बताएं यह हमारी ड्रैस आपको कैसी लगा लेते हैं मिलते हैं अगली वीडियो के साथ तब तक के लिए बाबाई